नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DEEPAK नाम के लड़कों के बारे में, जिसकी रिक्वेस्ट शिखा मुखर्जी ने की है। लेकिन उससे पहले यदि आज आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही आप सभी मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे नाम वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। आपको उस नाम से संबंधित सारी जानकारी दी जाएगी। DEEPAK नाम के व्यक्तियों को जानने के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहें। इस वीडियो में आपको DEEPAK नाम का मतलब, राशिफल, शुभ अंक और DEEPAK नाम के व्यक्ति का व्यवहार कैसा होता है, ये सारी जानकारी दी जाएगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। किसी भी व्यक्ति का नाम जीवन के लिए बहुत महत्व रखता है। आपके नाम का पहला अक्षर आपके स्वभाव का स्वामी होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के पहले अक्षर को जानकर आप उसके व्यक्तित्व का पता लगा सकते हैं। हालांकि किसी को जानने और समझने के लिए एक मुलाकात ज़रूरी होती है, लेकिन अगर आपको उसका नाम पता है तो आप उसके स्वभाव को जान सकते हैं। 80% लोगों में ज्योतिष शास्त्र काम करता है। अगर किसी पर यह ज्योतिष शास्त्र काम नहीं कर रहा तो समझ लीजिए उसको घर में अन्य लोग किसी और नाम से बुलाते हैं। आइए DEEPAK नाम के बारे में जानें। DEEPAK नाम का मतलब, DEEPAK बहुत ही सुंदर नाम है। आप अपने बच्चे का नाम DEEPAK रखने जा रहे हैं तो DEEPAK नाम की राशि, अर्थ, शुभ अंक क्या होता है, हम यहाँ इससे जुड़ी जानकारियाँ दे रहे हैं। DEEPAK नाम का अर्थ बेहद यूनिक है। DEEPAK नाम का अर्थ प्रकाश के स्रोत होता है। जैसा कि हमने बताया कि DEEPAK नाम का मतलब प्रकाश के स्रोत होता है, ऐसे में अगर आप अपने बच्चे का नाम DEEPAK रखते हैं तो आपके बच्चे का व्यक्तित्व भी DEEPAK नाम के मतलब की तरह हो सकता है। अगर आप अपने बच्चे का नाम DEEPAK रखने का सोच रहे हैं तो आपको बेशक यह भी जानना चाहिए कि DEEPAK नाम का अंग्रेजी में मतलब क्या होता है। आपके द्वारा चुने जा रहे DEEPAK नाम का इंग्लिश में मतलब है ए सोर्स ऑफ लाइट। DEEPAK नाम की राशि। DEEPAK नाम की राशि मीन होती है। बच्चे के जन्म के समय चांद जिस राशि व नक्षत्र भाग में होता है उसी राशि व नक्षत्र से संबंधित अक्षर से बच्चे का नाम रखा जाता है। मीन राशि का स्वामी ग्रह गुरु होता है। भगवान विष्णु जी को मीन राशि का आराध्य देव माना जाता है। इस राशि के व्यक्ति खराब पाचन तंत्र और कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली से पीड़ित रहते हैं। इस राशि के DEEPAK नाम के लड़कों को शराब के सेवन से तौबा कर लेनी चाहिए। DEEPAK नाम के लड़के स्वभाव में थोड़े संवेदनशील होते हैं, दूसरों के दुख में अंदर से दुखी हो जाते हैं। DEEPAK नाम के लड़कों के स्वभाव में देखभाल करना और दयालुपन बचपन से ही देखने को मिलता है। DEEPAK नाम का शुभ अंक।
DEEPAK नाम का शुभ अंक छह है। इस अंक वाले लोगों में किसी भी चीज़ को समझने का कौशल हो सकता है। ये लोग अधिक यथार्थवादी हो सकते हैं। ये कुछ खास व्यवसाय को अधिक प्रभावी ढंग से चला सकते हैं और प्रबंधित भी कर सकते हैं। DEEPAK नाम का स्वामी बृहस्पति ग्रह होता है। इस नाम का शुभ अंक छह है। इस अंक वाले व्यक्ति आकर्षित और खूब लोकप्रियता प्राप्त करने वाले होते हैं। ये अपनी जिम्मेदारियों को अच्छी तरह से निभाते हैं। इनकी खास बात यह होती है कि ये कुछ नियमों और सिद्धांतों के साथ अनुशासनात्मक जीवन व्यतीत करते हैं। DEEPAK नाम वाले लोगों के दुश्मन बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि ये स्वभाव से हटी और ज़िद्दी होते हैं। इनके जीवन में दोस्त बहुत कम होते हैं। DEEPAK नाम के लोगों का स्वास्थ्य वैसे तो अच्छा रहता है, लेकिन इन्हें डायबिटीज़ होने का खतरा हो सकता है। DEEPAK नाम का व्यक्तित्व और व्यवहार। इस नाम के ज़्यादातर लोगों की आध्यात्म में रुचि होती है। DEEPAK नाम के लोगों के लिए मन की शांति ज़्यादा मायने रखती है। DEEPAK नाम वाले शांत मन के होते हैं। इन्हें किसी तरह की अशांति पसंद नहीं होती। इन्हें लड़ाई झगड़ा बिल्कुल पसंद नहीं होता है। अगर DEEPAK नाम के लोगों के विचारों को अहमियत दी जाए तो इन्हें अच्छा लगता है। हर काम को पूरे विश्वास के साथ करते हैं और अंतिम क्षण तक सफलता पाने का प्रयास भी करते हैं। साथ ही DEEPAK नाम के लोगों का खुद पर नियंत्रण भी अच्छा रहता है। किसी भी परिस्थिति में खुद को आसानी से बदल लेते हैं। इन बातों के कारण जीवन में कई महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल करते हैं और मान सम्मान प्राप्त करते हैं। इनका दिमाग रचनात्मक होता है और इनके पास योग्यता भी होती है कि अपने आइडियाज़ को कैसे लागू करेंगे। अपनी मेहनत के दम पर ये काफ़ी आगे जाते हैं। DEEPAK नाम के लड़के बातों के जादूगर होते हैं। लड़कियां उन पर तितलियों की तरह मंडराती रहती हैं, मगर वे एक समय में एक ही रिश्ता निभाते हैं। यूं भी उनकी किस्मत में फालतू प्यार नहीं लिखा होता। वे जब भी करेंगे जहनी तौर पर एक ऐसी लड़की से ही प्यार करेंगे जो उनके आंतरिक संसार को समझने की क्षमता रखती हो। DEEPAK नाम के लड़के बातें करने और बनाने में बड़े माहिर होते हैं। यह लोगों की बातों पर ध्यान देना ज़्यादा पसंद नहीं करते, बल्कि अपने मन की करना ही इन्हें भाता है। एक बार ये लोग अगर कुछ करने की ठान लेते हैं तो उस काम को पूरा करके ही मानते हैं। ये लोग स्मार्ट होते हैं और बगैर किसी प्रयास के भी इनके व्यक्तित्व में गजब का आकर्षण होता है। किसी की मदद करने के मामले में ये हमेशा आगे रहते हैं, फिर चाहे वह दोस्त हो या दुश्मन, हमेशा मदद के लिए तैयार होते हैं। जिन्हें ये पसंद करते हैं उन्हें पाने के लिए ये अपने प्रयासों में कोई कसर नहीं छोड़ते। रिश्ता निभाने के मामले में भी ये लोग बड़े दिलवाले होते हैं और पूर्ण समर्पित होने के साथ ही विश्वास पात्र भी होते हैं। DEEPAK नाम के लड़कों का शुभ रंग पीला, नारंगी और गुलाबी रंग। शुभ दिन गुरुवार का दिन। शुभ पत्थर पुखराज रत्न लाभदायक और शुभ साबित होता है। तो दोस्तों, आपको मेरी बताई हुई जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
साथ ही वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाली नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। और आप सभी मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे नाम वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए, आपको उस नाम से संबंधित सारी जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।